तो UPITI का फॉर्म आ चुका है, तो आप इसको ऑनलाइन कैसे स्टेप बाय स्टेप फिल करेंगे, ओके, तो इसी के बारे में वीडियो में बात करेंगे। ओके, तो सिंपली आपको कुछ मैं नोटिफिकेशन आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था तेईस सात दो हज़ार सात को। ओके, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका लास्ट डेट जो है तेईस आठ दो हज़ार बीस है। तब तक के लिए आप जो है तेईस आठ दो हज़ार बीस तक जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका अगर एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए दो सौ पचास रुपया है और एससी एसटी के लिए एक सौ पचास रुपया आपको यहाँ पर फ़ी पेमेंट करना होगा, जिसको आप जो है यहाँ पर डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। अगर योग्यता की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं क्लास एट और class ten high school for any recognise board in India. Okay, तो यहाँ पर आपका मिनिमम एज जो है चौदह ईयर्स होना चाहिए और यहाँ पर कैंडिडेट बोर्न आफ्टर इकतीस सात दो हज़ार छः के बाद जो है आपका बोर्न होना चाहिए। ओके, यहाँ पर एज लिमिट देख सकते हैं, एज लिमिट एज ऑन एक आठ दो हज़ार बीस तक। ओके, जैसे कि यहाँ पर आप प्रोग्राम नेम देख सकते हैं जिसकी प्लास्टिक प्रोसेसिंग ऑपरेटर है, जिसका कोड जो है जीरो ट्वेंटी टू है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो टर्मिनेशन रहेगा वन वन ईयर के लिए रहेगा। इसके लिए योग्यता जो है है school pass in twelfth. Okay, physics math pattern पर होना चाहिए। ओके, इसी तरह से आप यहाँ पर फिटर के लिए आप चेक कर सकते हैं, जिसका कोड ये है और इसका जो क्लास चलेगा वो दो ईयर्स के लिए चलेगा। इसमें आप जो है टेन प्लस टू का होना चाहिए। ओके, तो इसी तरह से आप यहाँ पर जो है वीडियो को पॉज करके आसानी से सभी आ, जितना भी इसमें है आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सभी का लिस्ट यहाँ पर दे गया है, कितना ईयर्स का है और आपको क्या योग्यता होना चाहिए। ओके, चलिए यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली ऑफिशियल वेबसाइट पर इसके आ जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं S C V T U P dot in पर आना है आपको। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिलेगा, डायरेक्ट आप उस पर क्लिक करके इस पेज पर आ सकते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर बात कर लेते हैं कि UPITI का फॉर्म आप कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं online submission of application for admission for session two thousand twenty to twenty one for government and private I T I। Okay, तो गवर्नमेंट एंड प्राइवेट दोनों इसमें शामिल है। तो सिंपली आपको जो है इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने इस तरह का पेज खुल जाएगा। ओके, चलिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं आवेदन पत्र भरने की दिशा निर्देश, इसको आप पढ़ के आवेदन कर सकते हैं। आवेदन का पत्र प्रारूप और यहाँ पर देख सकते हैं विवरण पुस्तिका डाउनलोड करें। ये जो है सभी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करें, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पॉपअप खुल जाएगा, तो जिसको आपको यहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद जो है आपका यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है खुल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईटीआई प्रवेश 2020 हेतु ऑनलाइन आवेदन। ऑनलाइन आवेदन करने हेतु निम्न अपेक्षित विवरण में भरें तथा ओटीपी सत्यापित करें। ओके, चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यदि आपको हिंदी में टाइप करने की असुविधा है तो गूगल की साइट पर जाकर हिंदी का नाम को टाइप कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो मैं गूगल इनपुट टूल का यूज़ करूँगा हिंदी में टाइपिंग के लिए, तो सिंपली आपको जो है इंग्लिश में यहाँ पर जो है नाम फिल कर देना है। ओके, चलिए मैं यहाँ पर जो है इंग्लिश में नाम जो है फिल कर देता हूँ। तो इसी तरह से आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर हिंदी में नाम जो है फिल करना है। तो इसके लिए मैं जो है गूगल इनपुट टूल का यूज करने वाला हूँ। तो सिंपली आपको गूगल इनपुट टूल जो है आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपली आप जो है ये भी सर्च कर सकते हैं। ओके, तो इसका भी लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप डायरेक्ट उस पर क्लिक करके इस पर पा सकते हैं। यहाँ से आपको जो है हिंदी सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर जो है आपको इंग्लिश में सिंपली टाइप करना है और हिंदी में जो है ये ऑटोमेटिक जो है यहाँ पर चेंज होगा। ओके, चलिए मैं यहाँ पर जो है हिंदी में टाइप कर लेता हूँ। और कोई इसमें अगर दिक्कत हो तो यहाँ आप देख सकते हैं आ, मोर का ऑप्शन है, या फिर आप इसको इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। ओके, चलिए इसको आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। चलिए कॉपी कर लेते हैं और इसमें आके आपको राइट क्लिक करके आपको जो है यहाँ पर जो है पेस्ट कर देना है, या आप सिंपली कंट्रोल भी प्रेस करेंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। ओके, अगर आप मोबाइल से फिल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर जो है थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करके डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेना है, जिसके जिसकी मदद से आप यहाँ पर डेस्कटॉप मोड की मदद से आप जो है Online Apply कर सकते हो। ओके, यहाँ पर आपको फादर का नेम इंटर कर देना है इंग्लिश में और यहाँ पर आपको हिंदी में इंटर करना है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं कृपया आवेदन का नाम सही प्रकार से भरें क्योंकि पंजीकरण के पश्चात किसी संशोधन की अनुमति नहीं है। तो इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, तो सभी में यहाँ पर देख सकते हैं नोट करके आ चुका है, तो इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि सभी डिटेल्स आपको सही सही फिल करना है। चलिए उसके बाद यहाँ पर मदर नेम फिल करना है, यहाँ पर आपका इंग्लिश में फिल करना है और यहाँ पर आपको हिंदी में फिल करना है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यानी कि डेट मंथ एंड ईयर आप यहाँ पे इंटर करेंगे। यहाँ पर कैटेगरी आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको जो है कैटेगरी जो है सेलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। जो मोबाइल नंबर चालू हो वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक कर लेना है सभी डिटेल्स फिल करने के बाद। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं सर्वर अनेबल बता रहा है, यही जो एरर बता रहा है। तो यहाँ पर आपको इस तरह का एरर अगर मैसेज शो कर रहा है तो आपको कुछ समय बाद जो है ट्रैक करना है। चलिए उसके बाद जो आपके मोबाइल नंबर पर सिक्स अंक का ओटीपी गया हुआ जिसको आपको यहाँ पे एंटर करना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई एंड प्रोसेस के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। चलिए उसके बाद जो है आपके सामने इस तरह का ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर आप किस गवर्नमेंट या प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट या प्राइवेट, यानी कि आपको तीन तरह का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं तो गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे, अगर आप प्राइवेट में जाते हैं तो ये प्राइवेट सेलेक्ट करना है, अगर आप दोनों में चाहते हैं तो ये दोनों आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ओके, चलिए मैं यहाँ पर दोनों सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। चलिए उसके बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन खुल जाएगा। हम देख सकते हैं step one, step two and step third, तो थ्री स्टेप है जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी स्टार कलर का मार्क है वो आपको यहाँ पर फिल करना जरूरी है। विवरण पुस्तिका भली भांति पढ़कर ही ऑनलाइन करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यानी कि नाम, पिता का नाम, माता का नाम और जन्मतिथि अपने हाई स्कूल यानी कि प्रमाण पत्र के सर्टिफिकेट के अनुसार आपको यहाँ पर इंटर करना है। तो सभी डिटेल्स यहाँ पर शो ही कर रहा है। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं पति या पत्नी का नाम जो कि आपको यहाँ पर फिल नहीं करना है। यहाँ पर सिंपली आपको जो है जनरल सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं जनरल सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ जो है आपका ऑटोमेटिक है ही, क्योंकि आप जब रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिए थे वही आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर है। ओके, चलिए उसके बाद यहाँ पर जैसे मैं जनरल सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर आप, आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो यस सेलेक्ट करें, नहीं तो आप यहाँ पर नो सेलेक्ट करेंगे। ओके, अगर आप यस सेलेक्ट करते हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। ओके, यहाँ पर सब कैटेगरी आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे इसमें से आप बिलोंग करते हैं तो इसमें से आपको यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना है। तो इसको जो है सब कैटेगरी आप छोड़ सकते हैं, छोड़ सकते हैं। ओके, आपको अगर पता नहीं है तो अगर जैसे यहाँ पर देख सकते हैं स्टार कलर का जो भी है वो आपको यहाँ पर फिल करना जरूरी है। उसके बाद यहाँ पर दिव्यांग के में बिलोंग करते हैं तो ये आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद अल्पसंख्यक श्रेणी इसे भी आप जो है छोड़ सकते हैं। ओके, अगर इसमें से आप बिलोंग करते हैं तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर इंटर करना आपको ज़रूरी है। यहाँ पर आपको आधार नंबर इंटर कर देना है। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी जो है इंटर करना है। ईमेल आईडी और आधार नंबर आपको वैलिड यहाँ पर इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर डोमिकल आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं जैसे कि उत्तर प्रदेश और अन्य प्रदेश है तो मैं यहाँ पर अन सेलेक्ट करूँगा। अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। अगर आप दूसरा स्टेट है तो यहाँ पर दूसरा स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए होम डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर जो है ये नहीं ब्लैंक आ जा चुका है। यहाँ पर अदर स्टेट आपको यहाँ पर फिल कर लेना है, जैसे जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं या मैं सेलेक्ट कर लिया। अदर डिस्ट्रिक्ट आपको अन्य जनपद यहाँ पर आपको जो है इंटर कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट का नाम। ओके, उसके बाद यहाँ पर तहसील जो आपको सेलेक्ट नहीं करना है, होम ब्लॉक गिरी आपको सेलेक्ट नहीं करना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर जो है एड्रेस फिल करना है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं एड्रेस फिल करना है। यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पर फिल कर देना है, जैसे कि आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर आपको पिन कोड इंटर करना है, परमानेंट फ़ोन नंबर, अस्थायी फ़ोन नंबर आपको ही है तो आपको यहाँ पर इंटर करना है, जो कि भरना जरूरी है। अगर आपका यहाँ पर कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है, ओके, ये दोनों एड्रेस जो है अगर सेम है तो आप इस पर टिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक दोनों में फिल हो जाएगा। ओके, तो सभी डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो है save and go to next step आपका ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके बाद आपको स्टेप टू जो है फिल करना है। यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन फी जो है आपको दो सौ पचास रुपया प्लस जीएसटी चार्ज आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन चार्ज आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा। ओके, चलिए यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी आपको दे दिया गया है, आप देख सकते हैं। वहाँ पर क्वालिफिकेशन एजुकेशन आपको यहाँ पर चूज करना होगा, जैसे कि आप कौन से क्वालिफिकेशन किए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आठवीं पास है, टेनवीं पास है, तो यहाँ पर आपको अपने अनुसार आपको यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना है। ओके, दसवां उत्तीर्ण टेन प्लस टू व्यवस्था के अंतर्गत अथवा संकट शारीरिक क्षम। ओके, तो ये मैं यहाँ पर दसवीं उत्तीर्ण में कर देता हूँ। तो चलिए आपको यहाँ पर जो है दसवीं उत्तीर्ण विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ तो कोई भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, इसको मैं हटा देता हूँ। चलिए उसके बाद जो है आपको यहाँ पर बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप देख सकते हैं यदि अभ्यर्थी ने सीबीएसई बोर्ड से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है तो सीजीपीए कॉलम में सीजीपीए भरें तथा उसका प्रतिशत निकालकर 100 पूर्णांक के सापेक्ष प्राप्त करें। ओके, तो ये आपको जो है यहाँ पर जैसे मैं टेंथ पास सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर आपको जो है आ, क्लास एट का और यहाँ पर जो है क्लास टेंथ का आपका पूरी डिटेल्स आपको फिल करना है। जैसे कि आप क्लास एट में बोर्ड आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर कॉलेज स्कूल नेम आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर अनुक्रम रोल नंबर आपको फिल करना है, यहाँ पर पासिंग ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। यहाँ पर मार्क्स कितना मार्क्स मैक्सिमम मार्क आपको यहाँ पर इंटर कर देना है और यहाँ पर आपको कितना मार्क ऑब्टेन किए ये आपको इंटर करना है। यहाँ पर ग्रेड है तो ग्रेड सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आपको परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। <clears throat> उसके बाद जो है उसके बाद जो है आपको आठवीं का डिटेल्स फिल करने के बाद क्लास टेंथ का आपको फिल करना है। जैसे कि आप बोर्ड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर कॉलेज स्कूल नेम दोनों सेम प्रोसेस है। यहाँ पर आप रोल नंबर इंटर करेंगे, यहाँ पर आप पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर सब्जेक्ट आपको इंटर कर देना है। ओके, आप जो है सब्जेक्ट को आपको जो है यानी कि इंटर कर देना, सभी सब्जेक्ट का लिस्ट आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स आपको इंटर करना है, यहाँ पर कितना मार्क्स ऑब्टेन किए ये आपको इंटर करना है। ग्रेड है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो ये जो परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। ओके, उसके बाद है name of preview IT. Okay, तो अगर नहीं है तो सिंपली आप इसमें जो एन ए एन ए आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर एन ए सेलेक्ट कर लेता हूँ। एन ए अगर आपका पिछला I T में पास आउट हुए हैं तो ये आपको यहाँ पर जो है इंटर कर देना, लिख लेना। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको आ जाता है फोटो, फोटोग्राफ और सिग्नेचर। ओके, चलिए यहाँ फोटोग्राफ अपलोड करने के लिए अपलोड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो जहाँ भी आप सेव किए हैं अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर सिंपली जो है आपको फोटोग्राफ को जो है सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर जो है फोटोग्राफ को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओपन पर जैसे ही क्लिक करेंगे हम देख सकते हैं फोटोग्राफ आ चुका है। अधिकतम फोटो साइज जो है पचास के बी होना चाहिए, यानी पचास के बी से कम होना चाहिए। जेपीईजी जेपीजी फॉर्मेट में आप जो है अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं सिग्नेचर जो है अपलोड कर देता हूँ। चलिए यहाँ से आपको सिग्नेचर चूज कर लेना है और यहाँ पर जो है आपको अपलोड कर देना है। ओके, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सिग्नेचर आ चुका है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर जो है save and go to next page का ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली आपको जो है इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप स्टेप थर्ड में आ जाएंगे, जिसमें आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। ओके, चलिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं जैसे कि आप चयनित आईटीआई करेंगे और प्लस का साइन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका पूरा यहाँ पर जो है उसके बारे में जानकारी खुल जाएगा। जैसे कि आपको यहाँ पर जो है आवेदक कोर्स ग्रुप चयन करें तो group A and group B आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं ग्रुप ए सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं स्थानीय आरक्षण हेतु विकल्प चयन करें तो यहाँ पर आपको जो है चयन कर सकते हैं। स्थानीय आरक्षण का चयन अनिवार्य है, एक से अधिक स्थानीय आरक्षण का चयन कर सकते हैं। ओके, गृह विकास खंड है, गृह तहसील है, तो ये आपको है, ये जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ओके, किसी एक में आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद एक क्वेश्चन प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे कर लेना है। उसके बाद हम देखते आई टी आई सूची, ओके, उसके बाद यहाँ पर आई टी आई आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ओके, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आई I T का सूची है, जैसे कि आगरा में इतना है। उसके बाद यहाँ पर मथुरा देख सकते हैं। उसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं और सारा जो भी आपके नज़दीकी में पड़ता है पूरा का लिस्ट आ चुका है। तो ये आपको नज़दीकी वाला सेलेक्ट करना है, जिसमें जी I T I जो आगरा है ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसमें आपको जो है चयनित I T पर की सूची, तो इसमें आप चुने पर क्लिक करेंगे। ओके, चुने पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कुछ समय वेट करना है, यहाँ पर देख सकते हैं आ चुका है। और अगर आप अगर इसका पूरा डिटेल्स जो है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। ओके, चलिए और भी अगर चुनना, अगर आप इसको हटाना है तो हटाए पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करेंगे तो ये जो है हट जाएगा यहाँ से। अगर आपको इसको हटाना है तो यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है और हटाए पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ओके पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको कुछ समय वेट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हट चुका है। तो चलिए मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैं ये सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर चुने पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। चुने पर आप जैसे सेलेक्ट करेंगे तो इस बॉक्स में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी यहाँ पर जितना भी यहाँ पर कोर्स आप देख सकते हैं इन सभी को में से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर जैसे ये सेलेक्ट करता हूँ, ये जैसे मैं सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक जो ये जो है यहाँ पर आ चुका है। अगर इसको भी हटाना है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, हट वेबसाइट हटाए पर आप क्लिक करेंगे तो हट जाएगा। ओके, चलिए आपको यहाँ पर जो भी कोर्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर जो है दो जो है सेलेक्ट कर लिया है, हम देख सकते हैं चयनित व्यवस्था सूची यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, आपको वीडियो कंप्लीट देखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। तो आपके सामने जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने प्रीव्यू दिखाई देगा। आपको एक, एक बार सभी जानकारियों को एक बार चेक कर लेना है, सभी डिटेल्स को। उसके बाद जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं किस किस कोर्स के लिए अप्लाई किए हैं, ये आपको यहाँ पर शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर मैं सहमत हूँ पर आप क्लिक करेंगे। चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं और प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे भी आप पेमेंट कंप्लीट कर देते हैं तो इसके पश्चात कोई परिवर्तन संभव नहीं होगा। क्या आप सहमत है? तो आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। यहाँ पर आपको पेमेंट गेटवे मिल जाता है। उसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये पेमेंट पेज पर लेके जाएगा। यहाँ से जो है आपको पेमेंट करना होगा। ओके, तो यहाँ पर आप जो है इंटरनेट बैंकिंग, एनईएफटी या एसबीआई ब्रांच से पेमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर एसबीआई ब्रांच में जाकर आप पेमेंट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो है आपको कोई भी एक मेथड सेलेक्ट करके, जैसे इंटरनेट बैंकिंग सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर ऑल बैंक का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपका जो भी बैंक है ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो है सिंपली आपको यूजर आईडी और पासवर्ड एंटर करना है इंटरनेट बैंकिंग का और यहाँ से आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। ओके, इस तरह से बहुत ही आसानी से आप UP ITI के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फिर भी कोई दिक्कत हो तो कमेंट करें। ओके, आपको एक बात पता, याद रखना है कि आपको पेमेंट करने के बाद जो है एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट आउट रख लेना। ओके, कोई भी दिक्कत हो तो आप Instagram पर हमें फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर हमसे सवाल पूछ सकते हैं, आपको वहाँ तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो कीजिए लाइक और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दे, जिससे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिला करे। Thank you friends.